नमस्कार, मैं हूं जयश्री नागदा और आप देख रहे हैं सीबीसी न्यूज़ वायर। गुजरात में अहमदाबाद सिविल अस्पताल से जुड़ा एक और हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। एक परिवार के कोरोना संक्रमित एक बुजुर्ग सदस्य की मौत होने की बात कहकर अस्पताल प्रशासन की ओर से उन्हें एक शव सौंपा गया था, जिसका अंतिम संस्कार उस परिवार ने कर दिया था। बाद में अस्पताल प्रशासन की ओर से उनसे कहा गया कि उनके परिवार के इस बुजुर्ग सदस्य की हालत स्थिर है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक एक कोरोना संदिग्ध को मृत घोषित कर उसका शव परिवार को सौंप दिया गया, लेकिन शव के अंतिम संस्कार के बाद अस्पताल ने बताया कि मरीज की हालत अब स्थिर है। विराटनगर के रहने वाले 71 साल के देवराम भाई भीसिकर को 29 मई को अहमदाबाद सिविल अस्पताल के Gujarat cancer and research institute में मृत घोषित कर शव उनके परिवार को सौंप दिया गया था। उनके अंतिम संस्कार के कुछ घंटों के भीतर ही उनके परिवार को अस्पताल से सूचना दी गई कि मरीज की हालत अब स्थिर है। अस्पताल से अगले दिन एक और फोन आता है जिसमें परिवार को यही बताया जाता है। नोबेल नगर में रहने वाले देवराम भाई के दामाद नीलेश निखते ने बताया कि 29 मई की दोपहर हमें GCRI से एक फोन आया जिसमें बताया गया कि उनकी मौत हो गई है। जब मैं परिवार के सदस्यों के साथ अस्पताल पहुंचा तो हमने कोविड प्रोटोकॉल के मुताबिक एक पैक शव देखा। वो कोरोना संदिग्ध थे, उनकी जांच रिपोर्ट लंबित थी। शव को पूरा पैक किया गया था, इसलिए हम उनका चेहरा नहीं देख पाए। कपड़ों का बैग और अन्य सामान जो मैंने अस्पताल में भर्ती होने के दौरान दिया था वह भी शव के साथ था, इसलिए मैंने सोचा कि वह मेरे ससुर हैं। देवराम भाई को खांसी और रक्तचाप बढ़ जाने के बाद 28 मई की दोपहर अहमदाबाद के सिविल अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। सीने का एक्सरे लिए जाने के बाद उन्हें कोविड वार्ड भेज दिया गया था और शाम तक उन्हें GCRI transfer किया गया था। नीलेश और देवराम भाई के भतीजे ने 29 मई की रात वडाज में मृतक का दाह संस्कार किया। देवराम भाई की 3 बेटियां हैं, जिनमें से 2 की शादी हो गई है। देवराम भाई के अंतिम संस्कार के बाद अगले दिन 29 मई को रात लगभग 1:30 बजे उनकी बेटी को अस्पताल से फोन आया। नीलेश ने कहा, मेरी पत्नी ने अज्ञात नंबर होने की वजह से फोन नहीं उठाया और उस वक्त रात भी बहुत हो गई थी। हमें 30 मई की सुबह अस्पताल के कॉल सेंटर से फोन आया जिसमें हमें बताया गया कि मेरे ससुर की कोविड रिपोर्ट नेगेटिव आई है और उन्हें गैर कोविड वार्ड में शिफ्ट किया गया है। नीलेश ने कहा, हम अस्पताल पहुंचे जहां अस्पताल के निदेशक ने बताया कि जिनकी मृत्यु हुई है वे मेरे ससुर ही हैं और कहीं कुछ गलती हुई है। इसके बाद हम घर लौट आए, लेकिन घर पहुंचने के बाद हमें उसी दिन दोपहर लगभग 2:30 बजे एक बार फिर अस्पताल से फोन आया जिसमें कहा गया कि मेरे ससुर की हालत स्थिर है।
अस्पताल की ओर से जारी प्रेस विज्ञप्ति में जीसीआरआई के निदेशक डॉक्टर शशांक पंड्या के बयान के हवाले से कहा गया, अस्पताल के कंट्रोल रूम के कर्मचारी ने परिवार को मरीज की मौत की जानकारी दी। इसके बाद जब मरीज की कोविड रिपोर्ट नेगेटिव आई तब भी परिवार को बताया गया। इस कर्मचारी द्वारा कथित तौर पर देवराम के परिजन से कहा गया था, देवराम की रिपोर्ट नेगेटिव आई इसलिए उन्हें शिफ्ट किया गया है। अस्पताल के आधिकारिक बयान के मुताबिक इस कर्मचारी ने बिना उचित जांच के परिवार को यह सूचना दे दी थी। बयान में कहा गया कि इस पूरी घटना में किसी तरह की लापरवाही या गैर जिम्मेदारी नहीं थी, सिवाय इसके कि जिस कर्मचारी की कंट्रोल रूम में ड्यूटी थी उसने मरीज का पिछला हेल्थ स्टेटस जाने बिना परिवार को इसकी जानकारी दे दी। अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो cbc news wire का चैनल सब्सक्राइब करिए, पास में दिख रहे बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर, कोई जानकारी लेकर आएं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो सीबीसी वायर का पेज लाइक करिए। अगर आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं।